नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे suryaparvat और विभिन्न शुभ और अशुभ स्थिति। दोस्तों, मेरा सभी से निवेदन है, कृपया चैनल को भी सब्सक्राइब करें। suryaparvat अनामिका उंगली के नीचे होता है। suryaparvat उभार होने से जातक में उत्साह एवं सौंदर्य प्रिय होता है। भले ही जातक कला या संगीत प्रेमी ना हो, फिर भी उसकी रुचि संगीत और कला में होती है। यह पर्वत सफलता का सूचक है। अगर यह पर्वत दबा हुआ हो तो जातक साधारण जीवन व्यतीत करने के लिए बाध्य होता है। suryaparvat का निश्चय ही उच्च पदों पर ले जाता है। suryaparvat सही उभार लिए हुए हो तो जातक यश, मान, प्रतिष्ठा, सफलता, प्रेम इसी पर निर्भर करता है। विकसित गुलाबी suryaparvat वाले जातक जीवन में सफलताएं प्राप्त करते हैं। समाज में लोकप्रिय स्वभाव से प्रसन्न चित्र, मिलनसार और व्यवहारिक जीवन यापन करते हैं। इनके संपर्क में प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। इनकी आय के साधन एक से अधिक और वैभवपूर्ण जीवन व्यतीत करते हैं। इनके कार्यों की चर्चा समाज में सम्मान की दृष्टि से होती है। ये जिनसे प्रेम करते हैं जीवन पर्यंत निर्वाह करते हैं। अपनी छोटी सी भूल को साधारण व्यक्ति के सामने भी स्वीकार कर लेते हैं, लेकिन ये अन्याय के सामने किसी भी परिस्थिति में समझौता करने को तैयार नहीं होते तथा अन्याय जड़ से खत्म कर देते हैं। प्राय ऐसे जातक सफल कलाकार, संगीत चित्रकार, भविष्यवक्ता, लेखक और राष्ट्रनेता होते हैं। यदि हथेली में suryaparvat दबा हुआ हो तो जातक विवेकहीन एवं मंदबुद्धि होता है। असफलताओं के कारण आर्थिक और मानसिक तनाव में इनका पारिवारिक जीवन कलहपूर्ण रहता है। यदि suryaparvat कम विकसित हो तो इनकी कला एवं सौंदर्य के प्रति रुचि होती है, किंतु उसमें सफल नहीं हो पाते। घर गृहस्थी के माया जाल में ही फंसे रहते हैं। अत्यंत श्रेष्ठ suryaparvat वाले जातक में कुछ विशेष गुण होते हैं। आत्मविश्वास, साहस, व्यवहार कुशलता, उदारता, प्रेम, दया, करुणा तथा धन वैभव आदि गुणों से युक्त होकर समाज में विशेष सम्मान पाते हैं। अगर suryaparvat का झुकाव शनि पर्वत की ओर हो तो जातक में निराशा, उदासी, एकांत प्रिय, आलस्य आदि भावनाएं होती हैं। यह किसी भी जात कार्य को आरंभ करते हैं तो पूर्ण नहीं कर पाते। आर्थिक संघर्ष इनके संपूर्ण जीवन में व्याप्त रहता है। suryaparvat का शनि पर्वत की ओर झुकना दरिद्र जीवन व्यतीत करने के लिए ऐसा जातक विवश रहता है। अगर suryaparvat बुध पर्वत की ओर झुका हो तो जातक निसंदेह आर्थिक रूप से संपन्न रहता है। समाज में सामान्य जीवन व्यतीत करता है। व्यापार, लेखन कार्य, चिकित्सा, ज्योतिष जगत में असाधारण सफलता अर्जित करता है। अनामिका उंगली अगर टेढ़ी और बेडौल हो तो जातक में सूर्य के गुणों में न्यूनता आ जाती है। प्रतिशोध की कामना बढ़ जाती है। व्यवहार में कटुता आ जाती है।